हेलो गाइच आप सभी लोगों को इंतिजार था होगा कि रांची इनिवर्षिटी रांची का पीजी का फोर्म कब आएगा यानि कि रांची इनिवर्षिटी के अलावा जितने भी रांची इनिवर्षिटी से अटोनोमस कोलेजियों का पीजी का फोर्म कब आएगा तो लोग देख रहे हैं यूट्यूब चानल ओलाइन विकास और जो लोग अभी तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किये चानल को प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को दबा के रखिए सबसे पहले आप लोग को में पेपर कटिंग दिखा देता हूं जो की दैनिक भासकर तेइस ग्यारह दोहजार एकिस का पेपर में दिया हुआ है उसके बाद आप लोग को को लिज के वेबसाइट पर ले करके दिखाऊंगा जिस भी कोलेज का पीजी के एडमिसन फॉर्म आ चुका है तो देख सुरू है जो की आप लोगों को मैं नीचे में दिखा देता हूं क्या क्या लिखा हुआ है और तो यहां पर देखे रांची नेविशिटी के अंतरगत चोओदा अंगी भूत कोलेज है ठीक है इसमें से मड़वारी कोलेज और ओमेंस कोलेज अटोनोमस है इन दोनों कोलेज ना हो रहा है इच्छोग चात्राइं चांसलर पोटल जो की यहां पर दिया गया है www.jharkhand.iniversity.nice.in इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ पर जा करके आप लोग टेस्ट करके विजिट कर सकते हैं यह चांसलर पोटल का विबसाइड साथ ही साथ आप लोगों को चांसलर पोटल में नमांकर्ण के लिए फोम अप्लाई करना होता है तो उस फोम अप् किया जाता है फिर देखिए आगे में क्या लिखा हुआ इससे नमांकर्ण के लिए ओनलाइन आवेदन कर सकते हैं ठीक है तो 30 नौवंबर को एडमिशन फोम जमा होगा ठीक है यह है ओमेंस कोलेज का पहली चैन सुची जो कि तीन डिसमबर को परकासित होगी यह सारा चीज है फिर यहां पर क्या लिखा हुआ है कि प्रकासित होगी नमांकर्ण जो कि चार से लेकर के 10 दिसमबर तक होगा और दूसरी सुची जो कि 12 दिसमबर को आएगी और क्लास 15 दिसमबर से शुरू हो जाएगी फिर देखिए यहां पर क्या लिखा हुआ है मडवारी कोलेज में 10 दिसंबर तक चांसलर पोर्टल पर ओलाइन फॉर्म जमा होगा ठीक है फर्स्ट लिस्ट जो कि 14 को निकाला जाएगा और सेकेंड लिस्ट जो कि 24 को जारिक की जाएगी फिर यहां पर आप लोगों को यहां पर सीट दिखा देता हूं कि किस कॉलेज में किस सब्जेक्ट के ल में 50 जोलोगी में 50 हिंदी में 80 अंग्रेजी में 70 एतिहास में 110 और आजसास्त में 85 और राजनीतिक विःटिक भिज्ञान में 85 और हूम साइंस में 45 और दसेंसास्त में 60 और भूगोल में 60 और इकॉम में 120 ठीक है तो इसी तरह देखिए मड़वारी कोलेज में उमड़वार हैं तो यह खड़ा भी से में 46 सीत हैं तो यह आप लोग को में एक आप लोग को में आप in साइड पर ले कर जाता हूं ढहिता हो सबसे में आप को मैं दिखा देता हूं राची omen's college नाची का तो आप लोग देख पार रहोंगे राची omen's college नाची का उप्सेल विबसाइड है खोल लिएगा तो आप लोग नीचे आहिएगा तो यहां पर देखीएगा मैं यहां पर कुछ डेट मेंशन किया गया है तो यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ आप लोगों में पढ़के बताता हूं अप्लाइए ओनलाइन अप्लिकेशन फॉर एड्मिशन इन लिए ममसी एम कॉम ठोड़ चांसलर पोटल तो जो रांची वोमेंस को लेकर जो फॉर अप्लाइब करना है फॉर में मसी एमकॉम के लिए तो चांसलर पोडल से अप्लाइब हो घाटीक है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं आप लोगों पहले भी बता आप समिट कर सकते हैं एडिमीशन फोर्म और जो पब्लिश किया जाएगा फर्स्ट लिस्ट और कब निकाला जाएगा तो तो आप लोग देख पा रहोंगे जैसे ही आप लोग मड़वारी कोलेज को अप्साइट खोलिएगा तो आप लोग को फर्स्ट में ही इस तरह का कुछ मेसेज दिखेगा जो कि नोटिस फोर स्टूडेंट लिखा हुआ उपर में दिख रहा होगा तो यहां पर देखिए यह नोटिस बोर्ड है जिसमें की इमिशन फोर्म पीजी जो कि एमें मसी और एमकॉम थ्रो चांसलर पोर्टल लास्ट डेट जो कि 10 दिसमबर 2021 से ठीक है तो आप लोग को दिख गया होगा यहां पर क्या देखने को मिला कि पीजी का जो एमें मसी और एमकॉम का जो फोर्म है वह आचुका है आप लोग अपल देखने को मिलेगा ठीक है तो देखिए यहां पर स्क्रोल होता हुआ आ रहा होगा आप लोग को दिख रहा होगा यह ठीक है इसमें लिखा हुआ है जो चीज वहां पर लिखा हुआ था अपलाइफ और एडिमिशन फोर्म पीजी एमें मसी एमकॉम थ्रो चांसलर पोर्टल जैसे ही इसको आप टेस्ट किजिएगा 10 दिसंबर 2021 जैसे ही आप इसपे टेस्ट किजिएगा तो आपको रिडारेक्ट के ले जाएगा चांसलर पोर्टल के उपसेल वेबसाइड में ठीक है जो कि जहां पर की आपको अपलाई करना होता है तो चेले मैं इसमें एक बार टे आप लोग इहीं पर आप करके अपलाई किजिए गया जो लोग नहीं जानते हैं कि किस तरह से अपलाई करना होता है तो उन nowadays यह वीडियो बना दिया हूँ तो उसका लिंक मैं डिक्रिच्णि में दे दिया हूँ और पर जा करक डेच करके जएख सकतें ऊहर्म बीडियो और और आप लोगों को भी वीडियो दखने के लिए धन्यवाद जैहिंद जैभारत